दोस्तों, आज मैं लेके आ गया आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। ये मेरे एक सब्सक्राइबर हैं यूट्यूब के, जिनका नेम है नितिन जैन। उन्होंने बोला हमारी कंपनी में अलग-अलग फाइल फॉर्मेट में मुझे डेटा मिलता है, मगर उसके अंदर जो कंटेंट होता है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, कॉलम्स इधर और उधर हो रखे होते हैं, बट कंटेंट बिल्कुल सिमिलर होता है। अगर मुझे इस प्रकार की फाइल को कंसोलिडेट करना हो तो कैसे करें? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊं, तो मैं वीडियो लेके आ गया हूं। एंड टू एंड देखना, आपको पूरा समझ आ जाएगा। आप देखिए, सबसे पहला फाइल फॉर्मेट जो है वो पीडीएफ है, सेकंड एक्सएलएसएक्स है, उसके बाद एक्सएलएसबी है, फिर सीएसवी है, फिर एक्सएलएस, फिर से एक और एक्सएलएसएक्स है और लास्ट में एक आपका एक्सेस फाइल है। इन फाइल को अगर हमें consolidate करना हो तो कैसे करें? ओके, सबसे पहले मैं आपको फाइल के अंदर के कंटेंट दिखा देता हूं। मैंने इसको मिनिमाइज किया। सबसे पहला जो हमारा फाइल है हम देख लेते हैं पीडीएफ। ओके, पीडीएफ में कुछ ऐसा है, ये पीडीएफ फाइल फॉर्मेट है, इसमें जो हमारे ईयर है 2014 है, बट ये देखिए ये लास्ट कॉलम में है, ध्यान देना। सेकेंड हम फाइल फॉर्मेट देख लेते हैं, हमारा ये रहा। इसमें हम देखते हैं हमारा जो ईयर है वो थर्ड कॉलम में है। थर्ड फाइल फॉर्मेट देख लेते हैं। थर्ड फाइल फॉर्मेट में भी हमारा ईयर थर्ड कॉलम में है। फोर्थ फाइल फॉर्मेट में हमारा year one two three four and five fifth column में है। और हमारा जो एक एक्सेस फाइल था उसका फाइल फॉर्मेट भी हम देख लेते हैं। ये रहा मेरा एक्सेस फाइल, इसमें जो हमारे ईयर है वो भी फोर्थ कॉलम में। तो इन सारे ईयर को हमें consolidate करना है और उसके बेसिस में एक डेटा एनालाइज करना है। तो कैसे करेंगे, चलिए फटाफट से देख लेते हैं। मैं सबको मिनिमाइज कर देता हूं। सबको मिनिमाइज करके मैंने यहाँ पे एक ब्लैंक excel ओपन कर लिया। ब्लैंक excel ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, इसके डेटा टैब में जाना है, यहाँ पे गेट डेटा है। गेट डेटा में आपको लॉन्च power query editor में क्लिक करना है। ध्यान रखना, एक बारी में अगर आप फोल्डर भी अपलोड करना चाहोगे, जैसे हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है फोल्डर अपलोड का, बट इसमें फाइल फॉर्मेट अलग-अलग है तो वो एरर दे देगा। इसीलिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे लॉन्च power query editor को क्लिक करना है। मेरा power query editor यहाँ पे लॉन्च हो गया। अब एक एक करके जो भी पांच फाइल फॉर्मेट है उनको मैं अपलोड कर लेता हूँ। मुझे क्या करना है, होम में जाना है, यहाँ पे न्यू सोर्स है, न्यू सोर्स में क्लिक करना है। सबसे पहले हमारी कौन सी फाइल है, चलिए लेट्स टेक हम सीएसवी को अपलोड करते हैं। मैंने क्लिक किया, मैं अपने फाइल के लोकेशन में आ गया। ये फोर्थ फाइल मेरी सीएसवी है, मैंने इसमें क्लिक किया और इंपोर्ट। ये मेरी सीएसवी फाइल अपलोड हो गई है। मैंने सिंपली ओके कर दिया, मेरी एक फाइल आ गई है जो कि फोर्थ फाइल है, ठीक है। उसके बाद मैं फिर से सोर्स में गया, मैं excel में गया। excel में हमारे पास सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ है, क्योंकि सेकेंड हमारी एक्सएलएस है, फिर बी है, फिर से एक और एक्सएलएस है। मैंने सेकेंड को क्लिक किया और इसको सेलेक्ट किया और ओके। यहाँ पे मेरी सेकंड फाइल अपलोड हो गई है। मैं फिर से excel में जाता हूं, मैं थर्ड फाइल को अपलोड करता हूँ। थर्ड फाइल को सिलेक्ट किया, ओके, और ये मेरी थर्ड फाइल भी अपलोड होने वाली है। यहाँ पे मेरी थर्ड फाइल भी अपलोड हो गई है। फिर से मैं जाता हूँ क्योंकि इसमें मुझे पता था एक और excel की फाइल है जो कि फिफ्थ फाइल है। क्लिक करता हूँ, इंपोर्ट करता हूँ और फिफ्थ फाइल को सिलेक्ट करके ओके, और मेरी यहाँ पे फिफ्थ फाइल भी अपलोड हो गई है। अब इसके बाद मेरी कौन सी फाइल है, पीडीएफ। जी हाँ, तो हमें न्यू सोर्स में फिर से क्लिक करना है। यहाँ पे फाइल फॉर्मेट में नीचे आके देखिए यहाँ पे पीडीएफ है, आपको पीडीएफ में क्लिक करना है। आपकी पीडीएफ फाइल फर्स्ट है, फर्स्ट को क्लिक करो, इंपोर्ट करो। जो भी डेटा है उसके अंदर डेटा सिलेक्शन का ऑप्शन आएगा, टोटल पेजेस मैं ये वाला सिलेक्ट करके ओके कर देता हूँ। ठीक है जी, मेरी पीडीएफ भी अपलोड हो गई है और लास्ट फाइल मेरी है एक्सेस की। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक्सेस आपको हमेशा डेटाबेस में मिलेगा, तो आप डेटाबेस में जाइए, एक्सेस डेटाबेस में क्लिक करिए। ये रही मेरी सिक्स्थ फाइल, ओके इंपोर्ट। जब मैंने ये छह फाइल को इंपोर्ट कर लिया तो देखिए ये सारी के सारी छह फाइल मेरे टेबल फॉर्मेट में मेरे क्वेरी एडिटर में अपलोड हो गई। आप यहाँ पे इजीली देख पा रहे हैं। अब मुझे इन सारी फाइल्स को कंबाइन करना है। आपने देखा होगा ध्यान से कि इनमें जो कॉलम्स है वो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस में है। फोर्थ में क्लिक करते हैं, फोर्थ में कॉलम जो हमारे ईयर है वो है फिफ्थ कॉलम में, ठीक है। सेकंड में क्लिक करते हैं, जो हमारा ईयर है वो है आपके, हम स्क्रॉल करते हैं तो वो है आपके लास्ट कॉलम में। देखिए उसके बाद थर्ड फाइल में भी ऐसे ईयर और डेटा अलग-अलग कॉलम में है। तो ध्यान रखना हेडर नेम हमेशा सिमिलर होने चाहिए, ये फर्क नहीं पड़ता आपका पहले कॉलम में है या लास्ट कॉलम में है, आपके हेडर नेम हमेशा सिमिलर होने चाहिए। और ये देखिए फिफ्थ फाइल भी, फिफ्थ फाइल में हमारे थर्ड कॉलम में है, सिक्स्थ फाइल में भी हमारे ऑलमोस्ट लास्ट कॉलम में है, एंड सो ऑन। तो इनको हम कंसोलिडेट कैसे करें? ओके, जब आपने सारी फाइल अपलोड कर दी उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है अपेंड क्वेरीज में। अपेंड क्वेरीज में क्लिक करिए, यहाँ पे अपेंड क्वेरीज आता है एज न्यू और अपेंड क्वेरीज। हमें न्यू करना है क्योंकि हमें एक नई कंसोलिडेटेड फाइल बनानी है। ओके, ये विंडो आपके पास ओपन होके आ जाएगी। हमारी जो फाइल है, जो जितने भी टेबल्स हैं वो तीन से ज्यादा हैं, राइट? तो हमें ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। ऑलरेडी हमने फोर्थ फाइल को सिलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद आप सेकंड को सिलेक्ट करिए, शिफ्ट की मदद से लास्ट वाले को सिलेक्ट करिए और ऐड। सारे फाइल ऐड हो गए। अब आपको सिंपल ओके में क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी एक फाइल consolidate हो गई है अपेंडेड वन के नाम से। दैट्स इट. आपको ये क्लोज करना है, लोड एंड क्लोज, और यहाँ पे आपकी फाइल सारी की सारी लोड होने लगी है। जितनी भी फाइल थी वो सारी की सारी आपको यहाँ पे दिख जाएगी excel टैब में, और जो आपकी कंसोलिडेटेड फाइल है वो आपको अपेंडेड वन में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे दिख जाएगी। चलिए आप देख लेते हैं जो हमारा ईयर कॉलम था क्या वो मैच हो रहा है। ओके, हम जाते हैं यहाँ पे ईयर में, ईयर मुझे थर्ड में दिख रहा है। ओके, मैं ड्रॉप डाउन करता हूँ और ये देखिए मेरे सारे के सारे ईयर consolidate होके एक के नीचे एक के नीचे एक आ गए हैं। चाहे वो आपकी पीडीएफ हो, चाहे वो आपका एक्सएलएस हो, चाहे वो एक्सएलबी हो, सीएसवी हो, या आपका कोई भी फाइल फॉर्मेट हो, सबके ईयर्स को, क्योंकि वहां पे हर एक फाइल में ईयर का नेम बिल्कुल सेम था, तो उसने consolidate करके हमें एक के नीचे एक दे दिया है।
अब इस डेटा का आप जो भी विजुअलाइजेशन बनाना चाहो या जैसे भी एनालाइज करना चाहो, आप इसे इजीली एनालाइज कर सकते हो। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना। और इस वीडियो को जो भी excel सीखना चाहे या जिसको भी कंसोलिडेशन में प्रॉब्लम आ रही है अपनी कंपनीज में, उन सभी के साथ शेयर जरूर करना।